अगर आपके और आपके परिवार के ऊपर झूठा दहेज केस लगा है तो आप अपने परिवार को बिल्कुल चुटकियों में निकाल सकते हो। कैसे? तो उसका तरीका इस जजमेंट के अंदर बताया गया। क्या दिमाग लगाया बंदे ने और उसके एडवोकेट ने, पूरे परिवार का नाम ही हट गया दहेज केस से। तो कैसे कैसे क्या किया, तो पूरी जजमेंट आपको पढ़ा देता हूँ। ये जजमेंट भी आप लोगों को फ्री में मिल जाएगा। ये अभी का है दो हज़ार चौबीस का, और इसके अंदर दो supreme court के जजमेंट का जिक्र भी किया, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो तीनों जजमेंट अगर आपके पास में है तो आप अपने केस से अपने माँ बाप का नाम कटवा सकते हैं। तो पहले मैं पूरा आपको पढ़ा देता हूँ ये, और आपको एक एक चीज नजर भी आ जाएगी कैसे कैसे क्या क्या ट्रिक लगाई है। तो ये ट्रिक आप भी अपने केस में यूज कर सकते हो। मेरे को अच्छा लगा कि ये चीजें आपको भी पता होनी चाहिए, या अगर आप एडवोकेट हैं और आप भी अपनी पार्टी वैसे निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं। देखिए पहले तो मैं बता देता हूँ, ये जो मैटर था ये हाई कोर्ट में गया फिर चार सौ बयासी के तहत में, और इन इन लोगों ने क्या लगाया, इन इन लोगों ने फिर क्वेश्चन के लिए लगाया जी हमारी APPLICATION जो क्वेश्चन करो क्योंकि हमारे ऊपर दहेज का झूठा केस लगा हुआ है। अब यहाँ से चलते हैं डायरेक्ट, ठीक है। यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, और देखो आधिकारिक प्रतिवादी ने जवाब दाखिल किया जिसमें कहा गया कि अट्ठाईस आठ दो हज़ार तेईस को प्रतिवादी संख्या दो यानी कि शिकायतकर्ता ने सात आरोपियों के खिलाफ एक आवेदन प्रस्तुत किया था, यानी कि सात लोगों के नाम लिखवाए थे दहेज केस में कि इन लोगों ने मेरे से दहेज मांगा है। और उसका जो विवाह हुआ था वो याचिकाकर्ता नंबर तीन से हुआ था, यानी कि जो इसके अंदर तीन नंबर है वो उसका क्या था, पति था, ठीक है। चूंकि यह प्रेम विवाह था और ऊपर से लव मैरिज थी, तो प्रतिवादी नंबर दो याचिकाकर्ता नंबर तीन के बीच अन्य आरोपियों ने उससे दुश्मनी विकसित कर ली, यानी कि जो लड़की थी और वो जो लड़के वाले थे उनके साथ में क्या हो गया, फिर दुश्मनी बनने स्टार्ट हो गई, यानी कि लड़के के परिवार वालों के साथ में। शादी की पहली तारीख से ही उसके साथ सही व्यवहार किया। याचिकाकर्ता नंबर तीन अन्य आरोपियों के साथ मिलकर हमेशा उसके साथ दुर्व्यवहार करता रहा और दहेज की मांग करता रहा। और बीस सात दो हजार तेईस को सभी आरोपियों ने प्रतिवादी संख्या दो के साथ मारपीट की, यानी कि लड़की के साथ में मारपीट की, बेरहमी से उसे एक कमरे में अवैध रूप में बंधक बनाकर रखा। उक्त आवेदन प्राप्त होने पर धारा चार सौ अठानवे दहेज वाली, तीन सौ बयालीस हो गया, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार और पाँच सौ पाँच और एक सौ नौ I P C के तहत अपराध करने की एफ I R संख्या बाईस बटा दो हजार तीन दर्ज की गई। जांच ए एस I Mohammad याकूब ने सौंपी गई। जांच अधिकारी ने घटनास्थल का दौरा किया, साइट प्लान तैयार किया और धारा एक सौ इकसठ के जो बयान लेते हैं ना, गवाहों के जो बयान लेते हैं पुलिस बुला के, वो लिए। शिकायतकर्ता और गवाहों के बयान के आधार पर याचिकाकर्ता नंबर तीन के I P C की धारा चार सौ अठानवे ए, तीन सौ तेईस और पाँच सौ पाँच के तहत मुकदमा दर्ज हुआ और याचिकाकर्ता एक और दो के खिलाफ में चार सौ अठानवे, एक सौ नौ और पाँच सौ पाँच और पाँच सौ छह के तहत में मुकदमा दर्ज हुआ। हालांकि एफ I R में नामित अन्य व्यक्तियों के खिलाफ कोई अपराध साबित नहीं हुआ। इसके अलावा किसी भी आरोपी व्यक्ति के खिलाफ I P C की धारा तीन सौ बयालीस के तहत अपराध साबित नहीं हुआ, इसलिए वो धाराएं हटा दी थी। अब आगे देखो, आगे असली चीज है। याचिकाकर्ताओं के विद्वान वकील सिर्फ ये सवीफ चौधरी ने तर्क दिया कि प्रतिवादी नंबर दो द्वारा परिवार के सभी सदस्यों और यहाँ तक कि याचिकाकर्ता छह और उसके जो सात और दूसरों के बहुत दूर रह रहे थे, यानी कि जो याचिकाकर्ता नंबर छह और सात है ना, यानी कि लड़के वाले जो छह और सात नंबर पे जिनका नाम हुआ है वो बहुत दूर रह रहे हैं, उसका उस घर में उनका कोई लेना देना नहीं है, पहली चीज। और उनको झूठा फंसाकर और तुच्छ एफ I R दर्ज कराई गई है, यानी कि झूठा उनको मुकदमे में फंसाया गया है। याचिकाकर्ता इसके अलावा याचिकाकर्ता संख्या चार और पांच उसके करियर को बर्बाद करने के लिए आरोपी बनाया है। ये चीजें हर तीसरे घर की कहानी है जिसके ऊपर दहेज का झूठा केस होता है। अगर घर में कोई सरकारी नौकरी वाला कोई देवर है, कोई ननद है ना, तो बोला सरकारी नौकरी वालों को पहले पकड़ो, इनकी सरकारी नौकरी पे खतरा आएगा ना तो ये सब पाँव में पाँव में गिर जाएंगे। तो वो वाला सीन है। जो याचिकाकर्ता नंबर चार और पांच था उनका करियर बर्बाद करने के लिए उनको आरोपी बनाया गया था, और जो छह और जो सात थे वो तो बहुत दूर रहते थे। ठीक है, श्री चौधरी ने जोरदार ढंग से यह तर्क दिया कि जो प्रथम एफ I R या याचिकाकर्ता संख्या एक और दो के खिलाफ कोई अपराध बनता ही नहीं है, यानी कि जिनके खिलाफ कोई अपराध बनता नहीं है तो उनके खिलाफ एफ I R बनी क्यों है। फिर फिर आएगा मजा। अब मजा देखो कोर्ट ने इसका क्या किया और कोर्ट ने इसको क्या रिप्लाई दिया। पूरी जजमेंट पढ़ना और पढ़ लेना आराम से, मैं आपको असली असली चीज पढ़ा देता हूँ। शिकायत में लगाए गए आरोप और सी आर पी सी की धारा एक सौ इकसठ के तहत दर्ज किए गए बयानों को यह स्पष्ट है कि प्रतिवादी संख्या दो ने याचिकाकर्ता तीन यानी कि लड़की ने अपने पति के खिलाफ विशिष्ट आरोप लगाए हैं। स्थिति रिपोर्ट के अनुसार याचिकाकर्ता चार पांच छह सात के खिलाफ कोई अपराध साबित हुआ ही नहीं है, यानी कि जब वो लोग आसपास में रहते ही नहीं है और इंटेंशन साबित कर दी। मैं पहले भी आपको कई दफा बता चुका हूँ। देखो एडवोकेट साहब जिसके अंदर दम है ना, एक सेक्शन होता है एविडेंस एक्ट का, इंटेंशन पेश करने का। अगर जिसको इंटेंशन पेश करने का तरीका पता है ना, वो ऐसे तरीका बता देगा कि दो लोगों का करियर बर्बाद करने के लिए, और ऊपर से थी लव मैरिज, दो लोग वहां पे रह ही नहीं रहे, तो ये ट्रिक आप भी अपना सकते हो। ठीक है, ये जजमेंट आप अपने एडवोकेट साहब को भी दिखा सकते हो। इंटेंशन शो करे कि जिसने दहेज का केस लगाया है उसके लगाने की इंटेंशन क्या है। ठीक है, कोई सबूत मिल ही नहीं रहा है। और संख्या एक और दो के खिलाफ याचिका चार सात के खिलाफ दो द्वारा अस्पष्ट आरोप लगाए गए, सिर्फ इसीलिए कि याचिकाकर्ता संख्या एक दो याचिकाकर्ता संख्या तीन के माता पिता है, यानी कि एक और दो तो माँ बाप हो गए, तीन हो गया जी लड़का, ठीक है, और चार और जो ये चार पांच छह सात थे ये थे भाई बहन और रिश्तेदार, ये वाला सीन था। तो तीन नंबर तो था चलो पति, लेकिन एक और दो कौन थे, माता पिता थे, वे नहीं हो सकते। खिलाफ कार्रवाई तब तक की गई समान आरोप पर जो अस्पष्ट सामान्य और गंजे प्रकृति के। जांच अधिकारी ने याचिकाकर्ता नंबर चार से सात को अपराध के कमीशन में शामिल नहीं पाया, यानी कि पुलिस ने भी लिख के दे दिया कि चार पांच छह सात जो इसके अंदर उसके भाई बहन जो बनाए गए थे ना, उनका कोई लेना देना नहीं है भाई इस केस के अंदर।
सेक्शन चार सौ अट्ठानवे के तहत अपराध करने के लिए उनके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए पति के रिश्तेदारों के खिलाफ विशिष्ट आरोप होने चाहिए। तो ये कोर्ट के शब्द है, अब ये एडवोकेट साहब के नहीं, पॉइंट नंबर दस ये कोर्ट का शब्द है। इसके अंदर कोर्ट ने यह कहा है कि अगर आप परिवार वालों के ऊपर कोई भी आरोप लगा रहे हैं तो आपके पास क्या होना चाहिए, कोई विशिष्ट आरोप होना चाहिए, यानी कि आपके पास में पक्का सबूत होना चाहिए कि सास ने दहेज मांगा है, पति ने दहेज मांगा है या उसके भाई बहनों ने दहेज मांगा है। तो पति के रिश्तेदारों के खिलाफ विशिष्ट आरोप होने चाहिए, लेकिन गंजे और सामान्य आरोप आवश्यक विवरणों के रहित होने पर पति के रिश्तेदारों पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है। तो इस याचिकाकर्ता के तहत में क्या हुआ था, यानी कि इस पिटीशन के तहत में सिर्फ तीन नंबर याचिका को छोड़ के, तीन नंबर कौन था, पति, बाकी सबके नाम काट दिए थे क्योंकि किसी के खिलाफ कोई सबूत मिला ही नहीं। कुछ लोग बहुत दूर रह रहे, कुछ लोगों का करियर बर्बाद, कुछ लोगों के साथ में टेंशन गलत है। आगे बता देता हूं, अब दो supreme court के जजमेंट जरूर देख लेना आप, ये जजमेंट बड़ी काम की है। साथ में जजमेंट भी लगाई कि सुब्बा राव वर्सेज तेलंगाना राज्य, ये supreme court का जजमेंट है। इसके अंदर भी supreme court ने यही बताया है कि अगर देखो यह न्यायालय, ये क्या बोलते हैं, आपराधिक कार्रवाई पर आमतौर पर हमारे द्वारा रोक नहीं लगाई जाती है बातचीत के चरण में जब तक इसका दुरुपयोग न हो। एक अदालत की प्रक्रिया, साथ ही यह कोर्ट ऐसा नहीं करता। न्यायालय के उद्देश्य को सुरक्षित करने के लिए हस्तक्षेप करने में संकोच करते हैं और इसीलिए देखना हरियाणा राज्य में भजन लाल राज्य, ये एक और बताया था इसके अंदर विरुद्ध आगे बढ़ने में सावधानी बरतनी चाहिए। वैवाहिक विवादों के संबंधित अपराधों में रिश्तेदार और दहेज हत्या पति के रिश्तेदारों को नहीं करना चाहिए जब तक कि सर्वव्यापी आरोप का आधार नहीं हो, यानी कि जब तक आपके पास ठोस सबूत ना हो तब तक पति के रिश्तेदारों को दहेज हत्या में और दहेज के लिए तंग करने वाले केस में नहीं फंसाना चाहिए। ये supreme court की जजमेंट है। एक और supreme court का इसके इन्होंने लगाया है माननीय सर्वोच्च न्यायालय का, ये क्या बोलते हैं स्टेट ऑफ बिहार वाला, कसौर वाला। उपरोक्त निर्णय स्पष्ट रूप से प्रदर्शित करते हैं कि यह न्यायालय कई मौकों पर व्यक्त कर चुका है धारा दहेज वाले के दुरुपयोग पर चिंता, रिश्तेदारों को फंसाने की बड़ी प्रवृत्ति में वैवाहिक विवादों में पति बिना विश्लेषण किए शिकायतकर्ता पर मुकदमे का दीर्घकालीन प्रभाव, साथ ही आरोपी पर, यानी कि पति और उसके परिवार वालों पर बिना पर, परिवार वालों का जिक्र है जजमेंट के अंदर भी, परिवार वालों पर जो मुकदमा दर्ज किया जाता है वो लंबे समय तक चलता तो रहता है दीर्घकालीन समय तक, लेकिन कोई ठोस आधार है ही नहीं। तो ये दोनों जजमेंट भी आप डाउनलोड कर लेना। और यह जजमेंट कैसे मिलेगा, इसके लिए आप क्या करना, डिस्क्रिप्शन में है ना आपको karan tube app का लिंक मिल जाएगा, एंड्रॉयड वालों के लिए भी है, आईफोन वालों के लिए भी है। उसको इंस्टॉल करने के बाद है ना इधर कोने पे आपको थ्री लाइन दिखाई देगी, उस पर क्लिक करते आपको फ्री मटेरियल दिखाई देगा, फिर आपको जजमेंट दिखाई देगी, तो वहां पे जजमेंट आ जाएगा कि माँ बाप को दहेज केस से कैसे निकालें, ठीक है। और फिर इसके अंदर ये निष्कर्ष आ गया कि उपरोक्त मद्देनजर इस न्यायालय का मानना है कि याचिकाकर्ता संख्या एक दो के खिलाफ कार्रवाई जारी रखना कानूनी प्रक्रिया का दुरुपयोग होगा, यानी कि माँ बाप के ऊपर अगर आपने दहेज केस लगाया तो ये क्या होगा, कानूनी प्रक्रिया का दुरुपयोग होगा। तो तदनुसार जहां तक याचिकाकर्ता एक और दो का संबंध है, लगाई गई एफ I R रद्द की जाती है, यानी कि उनका एफ I R में से नाम काट दिया जाता है। याचिकाकर्ता संख्या चार से सात के लिए ये क्या बोलते हैं निष्फल जांच अधिकारी कानून के याचिकाकर्ता तीन के खिलाफ कार्रवाई करेगा, यानी कि सिर्फ पति के खिलाफ अभी मुकदमा चलेगा, बाकी सबसे क्या हो जाएगा जी मुकदमा और मामले का निपटारा हो गया है। और ये इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस का जजमेंट है जी, ठीक है। और इस जजमेंट का मैं आपको नाम भी दिखा देता हूँ, किसी को अगर डाउनलोड करना है तो ये इसका जम्मू कश्मीर और लद्दाख का उच्च न्यायालय, ये आया नहीं है, केस नंबर कहाँ रहेगा भाई, केस नंबर केस चलो ये आप वहीं से डाउनलोड कर लेना, इससे डाउनलोड हो जाएगा, सिक्स सेवन नाइन बटा दो हज़ार तेईस से डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ये आ गया, ये है ये है ये आ गया, मंजूर हुसैन वर्सेस वर्सेस ये यू टी जम्मू कश्मीर कर लेना, इससे भी निकल आएगा, ठीक है। और ये आ गया वन सेवन नाइन और दो हज़ार तेईस से। तो आपके ऊपर भी अगर कुछ ऐसा लगा है तो आप अपने परिवार का नाम कटवा सकते हो। जैसे इसके अंदर वहाँ के एडवोकेट साहब ने जो अपने जोश के अंदर जो बात कही ना कि परिवार वालों को क्यों लपेटा जा रहा है, इंटेंशन बताई है, तो उस इंटेंशन, ऐसी इंटेंशन आप भी यूज करके अपने माँ बाप को निकाल सकते हो अगर मामला झूठा है तो। ये जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, नहीं अच्छी लगी इसको डिसलाइक कर लेना। किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स खुला है, और अगर मेरे से संपर्क करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे लिंक मिल जाएंगे। Thank you.